कल पहले लाला जी ने वीडियो डाला, फिर इधर से गोलू के मामा जी ने वीडियो डाला, फिर आज अनीता जी ने वीडियो डाला, यानी कि मैं रात को पॉडकास्ट बना रही हूँ लेकिन ये मॉर्निंग में अपलोड होगा। तो अनीता जी ने वीडियो डाला। बहुत सारी चीज़ें हैं, क्यों वीडियो वीडियो और सिर्फ इंटरनेट इंटरनेट वीडियो यूट्यूब ये सब खेल रहे हो, जब ऑलरेडी एक बार बात हो चुकी है कि आप लोग बैठकर सेटल कर लोगे। आप भी केस लेने के लिए वापस हो गए क्योंकि आपके वकील ने आपको सजेशन दिया है, और वो भी केस लेने के लिए वापस हो गए क्योंकि उनके भाई बंधुओं ने आप ही के कहने से या किसी के भी कहने से या समझाने से या उन हो सकता है उनमें इस बात की समझ आ गई हो कि केस लेने वापस लेने के लिए उन्होंने भी उनको तैयार कर लिया है कि अपने अपने एक साथ जाके केस वापस ले लो और एक दूसरे के बच्चे को फ्री करो, क्योंकि आप लोगों की बड़ों की लड़ाई में पिस रहे हैं बच्चे। इधर तो लाला जी के बच्चे फंसे हुए हैं तो देखो भाई, और उधर वो गोलू भी फंसा हुआ है और वो पता नहीं किसी भांजे का भी नाम लिखा हुआ है। तो क्यों एक दूसरे के बाद पहले इधर से वीडियो आती है, फिर इधर से वीडियो आती है, फिर इधर से वीडियो आती है, और फ़ायदा किसको हो रहा है? बहुत सारे और लोगों को। और सब्सक्राइबर क्या कर रहे हैं? आग में घी डालने का काम कर रहे हैं। इन लोगों को ये चीज़ समझ में नहीं आ रही है और ना ही ये इस बात को समझ रहे हैं कि जितने अपने पुराने चिट्ठे खुद ही खोल रहे हैं ना, पुरानी बातों को उजागर कर रहे हैं जो लोगों को नहीं भी पता थी, क्योंकि इन्हीं की वीडियो से मैं इनको पहले से बहुत पहले से फॉलो नहीं करती थी। कभी कभार मैं एक आध दफ़ा फीड में आ गई तो मैं अनीता जी की वीडियो देख लेती थी, बसंती जी को तो मैं जानती भी नहीं थी। लाला जी और अनीता जी की एक दो वीडियो मैंने देखी है, एक दो मैंने मुंबई में भी देखी है, जब ये मुंबई में आलू के पराठे, गोभी के पराठे, दो तीन तरह के पराठे बना रहे थे, वो भी एक दफ़ा ऐसी रेंडमली फीड में आ गई थी तो मैंने देख लिया था। उस दौरान मैं उनको बहुत पसंद करती थी कि देखो एक कितनी डाउन टू अर्थ लेडी हैं और इस तरह से वीडियो बनाते हैं बिल्कुल जेन्युइन तरीके से, मतलब कोई बनावटी नहीं है, कोई कुछ नहीं है। फिर मैंने एक दो इनकी गांव की वीडियो देखी जो चूल्हे पे खाना पीना सब बनाते हुए थे, तो सब ठीक था। लेकिन ये फैमिली का पचड़ा, ये सब करना, एक अपने आप में एक स्वैग रखना, अपने आप में एक सोल, मेरे हिसाब से बोला जाए तो मैं उस शब्द को घमंड का नाम दूंगी। ये अपने घमंड में रहना, बड़प्पन ना दिखाना। भाई आप लोग बड़े हो तो कम से कम कुछ तो बड़प्पन दिखाओ, चलो वो भी छोड़ो। लेकिन मैं तो अब मुद्दे पर आती हूँ कि अपनी ही वीडियो में इतनी सारी चीज़ें खुद की ही खुलासे खोल दिए, खुद के ही चिट्ठे खोल दिए, जो लोगों को नहीं भी पता था ना। जैसे मैं मैं जो बहुत ज़्यादा डीपली फॉलो नहीं करती थी, तो मुझे भी कुछ कुछ चीज़ें समझ में आ रही हैं कि कुछ पास्ट में खुद ये लोग क्या गलती कर चुके हैं। कुछ कुछ चीज़ें हैं, चलिए मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। अब देखिए भाई, मेरा है रिएक्शन चैनल, ना किसी का सपोर्ट का है, ना किसी के लिए भी ऐसे है कि ना हमदर्दी किसी से, ना दुश्मनी किसी से। हाँ, लेकिन इधर से वीडियो आएगी तो सबूत के तौर पर बात करूंगी और उन्हीं की ही वीडियो के सबूत के तौर पर बात करूंगी, और उधर से वीडियो आएगी तो सबूत पर बात करूंगी और उन्हीं के ही कहे हुए शब्दों पर और दिखाई हुई चीज़ों पर बात करूंगी। तो अब तक के जो मेरे रिएक्शन थे, जिसकी तरफ मुझे जो जिनके प्रूफ या जिनकी बातें सॉलिड लगी या फिर मेरे नज़रिए से मुझे ये लगी कि ये जेन्युइन है, उन्हीं के बिहाफ पर मेरा एक रिएक्शन होता चला जा रहा है। तो जहाँ तक भी मैं देखते चली जा रही हूँ या रिएक्शन आते चले जा रहे हैं, उसके बिहाफ पर गलतियाँ ज़्यादातर जो निकलती चली जा रही हैं ना, वो अनीता जी और लाला जी के फैमिली की तरफ से ही निकलती चली आ रही हैं। तो भाई मैं जब वो गलतियाँ निकल रही हैं तो डेफिनेटली फिर मैं उनको बताऊंगी भी कि हाँ मुझे इन चीज़ों में क्या गलत लगा। जैसे कई सारी चीज़ों में कुछ चीज़ें इनकी बयानों में हिडन चीज़ें थी जो इन्होंने नहीं बताई थी, वो मैंने खोजबीन कर कर निकाल कर बाहर निकाली। तो ऐसे ही ये अपने पुराने काले चिट्ठे खोलते रहेंगे, पुरानी चीज़ें बताते रहेंगे, पुरानी बातें बताते रहेंगे। तो जब एक दफ़ा किसी का चैनल देखना शुरू कर दो तो फिर उनकी पुरानी पुरानी वीडियो और उनसे रिलेटेड वीडियोज़ भी आपको फीड में मिलती रहती है। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो अनीता जी ने अब जो कही हैं और पहले वो कुछ चीज़ें और कर चुकी हैं, मतलब आज कुछ उल्टा बता रही हैं और उससे पहले कुछ और कर चुकी हैं। तो देखा जाए तो डेप्थ में जाएंगे तो बहुत सारी वो गलतियाँ मिलेंगी जो आज दोहरा कर बता रही हैं। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको पहले ही मिल जाए। तो भाई जब सारी बातें सॉर्ट हो गई थी तो क्या ज़रूरत है इनको, इनके भी चिट्ठे खोलने की, उनके भी चिट्ठे खोलने की। टाइटल भी ऐसे ही डाल दिए, इनके पुराने चिट्ठे खुल गए तो जान लो सारी बातें, कितने सच्चे लोग हैं ये, औरत होने का अच्छा फ़ायदा उठाया। तो अनीता जी, मेरा सिर्फ और सिर्फ आपसे सवाल है, कोई पर्सनली दुश्मनी नहीं है और ना ही कोई पर्सनली दोस्ती है मेरी बसंती जी से, लेकिन अगर कोई भी जेन्युइन पर्सन होगा मेरी जगह, या फिर जो भी आपको फॉलो कर रहे होंगे, बसंती जी को फॉलो कर रहे होंगे या मुझे फॉलो कर रहे होंगे या मेरे चैनल को देख रहे होंगे शुरू से, मेरा सिर्फ एक ही सवाल है आपसे, एफआईआर पहले आपने कराई है और वो सारी चीज़ें मेंशन पहले आपने कराई है, ये जो कदम उठाया है ना ये आपने उठाया है। जिन बच्चों का आपको बड़ी मम्मी बड़ी मम्मी कहते मुंह नहीं थकता, जो बच्चे आपसे डरते हैं, जब अंजलि ने उसका फ़ोन छीन लिया था वो भी तो खींचातानी कर सकती थी ना, लेकिन उस बच्ची ने डर की वजह से फ़ोन दे दिया। आपने ना केवल उनका फ़ोन छीना और सारी रिकॉर्डिंग जो भी थी वॉटएवर जो भी कुछ था वो देखा और डिलीट भी किया कि ये जो हमारी पर्सनल बातें चल रही है तो तुम उसको क्यों रिकॉर्ड कर रहे हो। तो तुम इतना डराना धमकाना तो तुम करते हो उनको, उसके ऊपर फिर ये कहते हो कि वो ऐसे हैं वो वैसे हैं। देखो भाई, जो चीज़ें हमें नज़र आ रही हैं ना, जो चीज़ें हमें सामने से आप दिखा रहे हो, अपलोड कर रहे हो, उनसे जो चीज़ें समझ में आ रही हैं, और जो वो दिखा रहे हैं अपलोड कर रहे हैं उनसे जो समझ में आ रही हैं। तो पहली बात तो आपको इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहिए था। मार पिटाई हुई थी उसका सबूत कहाँ है? आप सिर्फ कह रहे हो और कह रहे हो, सबूत नहीं दिए, इसलिए आपका case हल्का हो गया। अदरवाइज़ आप जो बातें बोल रहे थे ना, आपने इतने बड़े बड़े जो इल्ज़ाम लगाए थे ना, उस इल्ज़ाम पे पता भी है आपको वो आपने कितना बड़ा इल्ज़ाम लगाया था। भाई किसी के ऊपर इस तरह से जान लेने का इल्ज़ाम लगाना कितना बड़ा इल्ज़ाम है आपको मालूम भी है, और उसको आपको प्रूफ भी करना होता है। अगर आपने इनको नहीं देखा तो आप उस वीडियो को डिलीट कर दीजिए जिस वीडियो में अंजलि आपकी वीडियो बना रही है और बहुत ही ज़्यादा टेंशन में आके वो परेशान होके घबरा के वीडियो बना रही है और ये कह रही है कि इतने इतने सबूत हैं कि आप देखते रह जाओगे और दंग रह जाओगे, इतने काले चिट्ठे निकलेंगे इनके सबूत के साथ। रिकॉर्डिंग में पुराना जो कर्म कांड है ना वो भी रिकॉर्ड हो गया है।
तो लाइए ना, हम तो बहुत दिन से मांग रहे हैं, प्लीज़ रिकॉर्डिंग दिखाइए, हम तो प्लीज़ हम्बल रिक्वेस्ट कर रहे हैं। अगर आपने इतनी सारी चीज़ें दिखाई हैं, एफआईआर दिखाई है, उन्होंने भी एफआईआर दिखाई है आपकी तरफ की कराई हुई, जो कि आपने नहीं गया, जबकि जेन्युइन तो तरीका यही है कि अगर आपने दूसरे की एफआईआर दिखाई है तो उनकी भी एफआईआर दिखाई है। लेकिन चलिए कोई बात नहीं, आपने अपनी नहीं दिखाई, it's okay. अब उन्होंने दिखा दी अपनी, तो जो आपने लिखवाया हुआ है ना एग्जैक्टली उन्होंने उसके भी। अब आप एक बात बताओ, दूसरे से क्या उम्मीद करते हो कि आप जो है एक किसी को इतनी बुरी तरह से फंसा दो और दूसरा बंदा फिर वो कुछ भी अपने हाथ पैर मारने के लिए कोशिश ना करे? डेफिनेटली करेंगे ना। फिर आप तो कह रहे हो कि वो तो बहुत बुरी औरत है और ऐसी औरत है, औरत के नाम पे क्या औरत का होने का अच्छा फ़ायदा उठाया। तो जब आप फ़ायदा उठा रहे थे तो आप तब ये ख्याल एक बार भी नहीं आया कि मैं औरत हूँ, मैं एक बच्चे पर इल्ज़ाम लगा रही हूँ जो एक माइनर बच्चा है। मुझे नहीं पता कि, मुझे नहीं लगता कि हो सकता है सोलह सत्रह साल से उसकी शायद ज़्यादा उम्र भी होगी और मैं भी शायद हो भी उस अठारह की भी हो, पता नहीं। लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि आपने एक छोटे से बच्चे पर यह गलत इल्ज़ाम लगाया कि बाल नोच कर मुझे मारा पीटा गया और मेरे कपड़े फाड़ दिए? आपने अपनी एफआईआर में साफ-साफ ये लिखा है, और अगर आप भूल गए हो लिखवा कर तो एक बार उनकी वीडियो देख लीजिएगा, जिस वीडियो में उन्होंने वो पूरी की पूरी एफआईआर की कॉपी दिखाई है और उसमें वो छोटा सा पोर्शन जिसमें ये लिखा हुआ था कि मेरे कपड़े फाड़ दिए। आपने ये नहीं लिखवाया कि खींचातानी में मेरे कपड़े फटे हैं। आपको मालूम है वैसे ये कितना बड़ा इल्ज़ाम है? तो जो आपने इल्ज़ाम लिखवाया है ना मेरे कपड़े फाड़ दिए, एग्जैक्टली उन्होंने भी यही लिखवाया है कि मेरे कपड़े फाड़ कर मुझे मारा पीटा गया। तो ये एफआईआर का बदला एफआईआर हुआ। अगर आप बड़ा बड़े थे और जो भी कुछ ये सारी चीज़ें हुई थी, ऐसा तो नहीं है कि आप कमज़ोर लोग होंगे। और दूसरा आप जो कह रहे हो, लाला जी भी कह रहे थे, मुझे तो भाई ये बात गले से उतारी नहीं रही। बाप कितना भी बुरा हो, कितना भी एक बेटे को या एक बहू बच्चों को पक्ष करता हो, लेकिन दूसरे बेटे को किसी बाहर वाले से पिटते हुए नहीं देख सकते। आप ये देखिए, वक्त तो देखो, कर्मा तो ये ऐसे होता है कि किसी को भी नहीं छोड़ता। आपके भी दो बेटे हैं, अब बाबूजी के भी दो बेटे थे, अब उनका क्या है, उनका तो एक ही बेटा है, अब ले दे के जो भी रहेगा वो एक ही रहेगा। लेकिन जब आप दो बेटों के बीच में फंसेंगे ना और आप इस सिचुएशन में आएंगे, हो सकता है बाबूजी की कंडीशन आप तब जान पाएँ। अब आ जाते हैं उस बात पर कि आप जो कह रहे हो बहन बोला ये बोला, तो देखो भाई हर समाज में मेरी बात से अग्री करते हो जो भी जिन तक भी मेरी वीडियो पहुंच रही है, तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर लिखिएगा कि आपके मज़हब में, आपकी कम्युनिटी में भी ऐसा ही होता है कि देवरानी का भाई भाई कहलाता है, जेठानी का भाई भाई ही कहलाता है। और अगर उन्होंने ये कह दिया है कि मेरी ही दोनों बहनें हैं तो क्या गलत कह दिया है। लेकिन जिस लहजे से और जिस एक्सेंट से आप बोल रही हैं ना, सरासर दिखाई दे रहा है कि वो बिल्कुल भी आपको एक्सेप्ट ही नहीं है कि वो आपको बहन बोल रहे हैं। और जो बात आपने एक दिन पहले वीडियो में कही कि हमारे वकील ने ये कहा है कि case वापस ले लो, और उनको भी प्रेशराइज करा जा रहा है कि case वापस ले लो, जैसे कि उन्होंने अभी अपनी वीडियो में बोला, ऐसा तो है नहीं उन्होंने वीडियो में बोला है और अपलोड किया है, तो वो तो सरेआम सबके सामने है कि इनकी बुआ ने गोलू से कहा है कि case वापस ले लो, case करने से कुछ नहीं होगा। इधर उन लोगों की मजबूरी भी है। अगर आपकी मजबूरी है कि बसंती का case ज़्यादा मजबूत है आपसे और आप जो है आपका case हल्का है, तो ये आपकी मजबूरी है case वापस लेने की, ताकि वो अपना case वापस ले ले और आपके बच्चे और लाला जी फ्री हो सके उस case से। तो उनकी ये मजबूरी है कि आपको, आपने उनके भाई को और उनके बहनों और बच्चों को फंसाया है, तो आप अगर case वापस ले लेंगे तो हम भी अपना case वापस ले लेंगे। तो देखा जाए ना आप कम हो ना वो कम है, कम दोनों में से कोई नहीं हो। लेकिन अपने आप को बहुत अच्छा और साफ़ सुथरा दिखाना और दूसरे को इतना नीचे गिराना। चलिए एक बात और बताइए, ऐसे आपके बाबूजी को इतनी कौन सी दुश्मनी है लाला जी से कि लाला जी और अनीता जी उनके सामने पिट रहे हैं, मार पीट रहे हैं बुरी तरह से, मार एग्जैक्टली जैसे आपने कहा कि बुरी तरह से मारा पीटा गया, तो बुरी तरह से मार पीट रहे हैं, वो बचा नहीं सकते क्योंकि वो बेचारे अपाहिज हैं, परेशान हैं, है ना, चल फिर नहीं सकते, बचा नहीं सकते, लेकिन वो हंस रहे थे, इस बात का क्या सबूत है? और ऐसा कोई होता होगा कि कोई बा माँ या बाप आपके सामने अगर कोई ललित को मारे तो क्या आप हंस पाओगे? क्या आपके मुंह से हंसी निकल पाएगी? क्या लाला जी हंस पाएंगे कोई उनको अगर मार पिटाई करेगा तो? बच्चे ऐसे ही होते हैं अनीता जी, जैसे आपके बच्चे हैं ना, ऐसे बाबूजी भी बाबूजी भी पिता हैं और आप उनके बच्चे हो। तो कोई बाहर वाला, अब बसंती के भाई बाहर वाले ही हैं, क्योंकि जितने आप और बसंती जी एक दूसरों के हो जाओगे ना, बाहर वाले यानी कि उनके जो गोलू के मामा है ना, वो नहीं हो पाएंगे, क्योंकि आप उनके लिए नहीं कुछ कर पा रहे थे और आपसे कुछ भी सोल्यूशन नहीं निकल पा रहा था और आपकी वजह से उनको परेशानी खड़ी हो रही थी। सो यही रीज़न था कि उन्होंने फिर अपने बाहर वालों को यानी कि अपने भाइयों को अपनी परेशानी बताई और उनको अपने आप मुसीबत में शामिल किया कि भाई हमारे साथ ये ये परेशानी हो रही है क्योंकि हमारे सर पर आदमी नहीं है। और कैसा कोई भाई ऐसा होगा, लाला जी भी तो भाई हैं ना अपनी चार बहनों के, उनके साथ कभी खुदा ना करे कोई प्रॉब्लम होगी तो क्या लाला जी मदद के लिए नहीं जाएंगे? क्या अंजलि के साथ कोई प्रॉब्लम होगी तो क्या लकी और ललित जो है उनको परेशानी में डाल के अपनी बहन को परेशानी में पड़े हुए देखकर चुपचाप शांति से बैठ जाएंगे? क्या उनका किसी भी चीज़ के लिए खून नहीं खोलेगा कि हमारी बहन को कोई परेशानी है, मजाल कोई हमारी बहन को हाथ लगा के देखे या परेशान करके देखे? देखिए एक्सेप्ट कीजिए, डेफिनेटली आपने उनको इंट्रोड्यूस कराया है यूट्यूब से, लेकिन आप उनको बंधुआ मजदूर नहीं बना सकते। अगर उनको उनकी मजदूरी पूरी नहीं मिल रही है, अगर ये मामला ऐसे ही चलता रहता कि उनको उनकी मेहनत का मिलता रहता तो आप मिल बांट कर ऐसे ही काम करते रहते। आपने चैनल बनाया था, डेफिनेटली आपने भी फ़ायदे के लिए चैनल बनाया होगा, चैरिटी के लिए तो नहीं बनाया होगा। कोई साढ़े तीन लाख के कैमरे से कोई किसी की रिकॉर्डिंग कर रहा है और चैनल मोनिटाइज भी नहीं हुआ है और फिर भी वो बंदा उसमें छः सात आठ नौ महीने एक साल तक काम करता रहा है, करता रहा है, दो तीन साल, क्योंकि तीन साल तक की वीडियो उसमें, मतलब तीन साल तक तो काम किया है। आप कैसे कह रहे हो कि छः सात महीने काम किया है फिर छोड़ दिया है? उसमें तीन साल तक की वीडियो डली हुई है, यानी कि एक साल में भी वीडियो डली है, फिर दूसरे साल में भी वीडियो डली है, फिर तीसरे साल में भी वीडियो डली है। तो एक बात बताइए ना, तो आपने छोड़ा, आपको क्या फ़ायदा था? और चलिए अनीता जी, मेरा एक और सवाल है, हो सकता है आपके जो समझदार बच्चे हैं ना वो शायद मेरे सवाल को समझ पाए। अगर वो चैनल मोनेटाइज नहीं था तो उस पर काम करने का कोई मतलब नहीं था, पहली बात। अपना इतना महंगा कैमरा उन पर खर्च करने का कोई मतलब नहीं था, अपना इतना कीमती टाइम उस पर देने का कोई मतलब नहीं था, अपलोडिंग करने का, एडसेंस के लिए भागा दौड़ी करने का, दिमाग माथा पच्ची करने का कोई फ़ायदा नहीं था, क्योंकि कोई किसी के लिए इतना नहीं कर सकता। और अगर किया है तो ये सोच कर किया है कि हमें भी फ़ायदा होगा और इनको भी फ़ायदा होगा, क्योंकि जहाँ फ़ायदा होता है वहाँ बंदा मेहनत भी कर लेता है, अपना टाइम वेस्ट भी करता है, अपना खर्चा भी कर लेता है, अपना माथा पच्ची भी कर लेता है और अब सब कुछ कर लेता है। उसके बाद चलिए और बात बताते हैं। फिर आपने कहा कि उन्होंने वो चैनल छोड़ दिया, चैनल उन्होंने छोड़ दिया ना, फिर वो डिमोनेटाइज क्यों हो गया? आप उस पर अपना कंटेंट डालते, चलाते रहते चैनल को, फिर चैनल पर काम करना क्यों छोड़ दिया? क्योंकि उनकी फेस वैल्यू बन गई थी। कोई बात नहीं, उस बीच बीच में कई सारी वीडियो में तो हमने अनीता जी को भी देखा था, अनीता जी उसमें बैठकर वीडियो बना लेती तो उस चैनल को ऐसे ही चलने दिया होता और कह देते कि कोई बात नहीं, तुमने काम छोड़ दिया, तुम अपना कोई काम देखो, हम अपना चैनल खुद से चला लेंगे। पर नहीं, आपको ज़बरदस्ती उनसे उसी चैनल पर काम करवाना था, जो कि उनको गवारा नहीं था। और ये आपकी वीडियो से और उनकी वीडियो से ही पता चला है ना, आपने मुझे कॉल करके बताया है ना उन्होंने मुझे कॉल कर कर बताया है। तो जो चीज़ें आप अपलोड करते हो उनसे ही अपने पुराने चिट्ठे खुद ही खोल देते हो और खुद ही बता देते हो। ऐसी कई सारी चीज़ें, और हमने आपकी वो वीडियो भी देखी है जो आपने एक साल पहले अपलोड की थी अपनी माताजी के बारे में, जब आपने ये खबर दी थी कि माताजी अब नहीं रही, यानी कि आपकी सास मदर इन लॉ नहीं रही, और उस दौरान उन्होंने कैसे उनकी ज़िंदगी ख़त्म हुई और उन्होंने क्या क्या किया, क्या क्या मांगा, आपने क्या क्या खिलाया, किस तरह से उनकी तबीयत ख़राब हुई थी, वो भी थी। लेकिन उसके बाद आपने जब ये बातें चल रही थी कि हमें जाने नहीं देते थे, आने नहीं देते थे, तो आपने अभी क्या वीडियो बोली थी कुछ दिन पहले कि नहीं हमने तो उनकी आखिरी इच्छा है सारी चीज़ें पूरी की थी। तो अपनी ही बातों में अपनी ही पोल तो खुद ही खोल देते हो और ऐसी ऐसी बातें बोल देते हो जो नई व्यूवर्स को या नए लोगों को शायद पता भी नहीं होती हैं। तो अपलोड करने से पहले थोड़ा रिसर्च कर लिया करें और ये सोच लिया करें कि हमने इससे पहले क्या अपलोड करा है। समझदारी दिखाइए, बड़प्पन दिखाइए, आप बड़े हो, एक दूसरे से वापस ले लीजिए। और रही बात बंटवारे की, और अगर बंटवारा हो गया है तो जो दादाजी का कमरा है, दादाजी के कमरे के ऊपर भी आपने बना लिया और दादाजी का भी कमरा आपको चाहिए। जब वो आपके अकॉर्डिंग कॉमन एरिया है, यानी कि दोनों का एरिया है और वो एंट्रेंस भी है, तो आप उस पर पूरा हक अपना कैसे जमा सकते हो भाई? और दूसरी बात, उनका भी तो वही एंट्रेंस है, जैसे जो आपका एंट्रेंस है वही एंट्रेंस आप उनका है। जब उन्होंने वीडियो में ये बोला कि बा, जो बाबूजी के ऊपर वाला कमरा है, जब वहाँ पे वो बना रहे थे तो वहाँ पर हमारा कुछ एरिया था, हमारा कुछ पोर्शन था जहाँ पर उन्होंने हमारे टोकने के और मना करने के बावजूद भी बना लिया, तो उन्होंने कहा कि फिर तुम इसके नीचे वाला ले लेना। उस बात का आपने क्यों नहीं रिप्लाई दिया? और अगर बंटवारा पूरी तरह से हुआ ही नहीं है और तुम लोग एक दूसरे का बंटवारे को जो भी जिस तरह से भी हुआ था उसको एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे हो, तो दोबारा से बंटवारा करवा लो। हाथ कंगन को आरसी क्या और पढ़े लिखे को फारसी क्या, फिर क्या दिक्कत है? और इस बार जो भी बंटवारे हों उनको प्लीज़ रिटर्न में लिख कर दीजिएगा, ना आपको दिक्कत हो ना उनको दिक्कत हो। अब आ जाते हैं उस टॉपिक पर जो आपने बहुत ही सफाई से क्लियरली ये बताने की कोशिश की कि हम वहाँ पर क्यों नहीं पहुँचे थे दीपक जी के डेथ के बाद। दीपक जी के डेथ के बाद हमें बाबूजी ने नहीं आने दिया। चलो मैंने आपकी बात को बड़ा करा कि बाबूजी में हो सकता है इतनी समझ ना हो या बाबूजी जो है ना गलत चाहते थे, तो क्या आप लोगों की अपनी समझ नहीं थी? आप लोग मैच्योर लोग नहीं हो, आपको नहीं पता कि अगर हमारे घर में डेथ हुई है तो हमें वहाँ पर इमीडिएटली पहुँचना है, हमें करना है, और किसी के लिए ना सही अपने सब्सक्राइबर के लिए जिन लोगों ने आपको भर भर के बैकलेस दिया था और ये बोला था कि छः दिन बाद आ रहे हो, नौ दिन बाद आ बाद आ रहे हो, उसके बाद भी सीधी सी बात है, जहाँ तक मुझे ऐसा लग रहा है, पूरा मैं अंदाज़ा लगा पा रही हूँ कि जब आप वहाँ पर दो तीन दिन तक नहीं पहुँचे हो तो डेफिनेटली बाबूजी ने गुस्से में कहा है कि अब तुम कोई पैसा मत खर्च करो, ये अपने आप कर लेगी जो कुछ इसको करना होगा। और जब आप न, लोग नहीं पहुँचे वहाँ पर तो भाई उनके मामा लोग तो करते हैं ना, गोलू के मामा लोग, क्या वो भी आपकी तरह से आपने छोड़ दिया क्योंकि आपकी नहीं बन रही थी, वो कैसे छोड़ देते अपनी बहन को ऐसी हालात में? अच्छा भाई चलो आप ही का झूठ एक और मैं आपको पकड़ कर बताती हूँ। आपने क्या बोला, हमारी ननद उसी दिन पहुंच गई थी और हमें दो दिन बाद अड़ोसी पड़ोसियों से खबर लगी। भाई जब आपकी ननद पहुंच गई थी, आपकी ननद फ़ोन यूज़ नहीं करती, उनके पास फ़ोन नहीं है, चलो भाई उनके पास अपना फ़ोन नहीं था, तो जिन पड़ोसियों का उनके पास फ़ोन गया था वो पड़ोसियों के जिनके यहाँ ठहरी थी वो जाकर उन्हीं के घर से आपको कॉल कर दिया होता। ठीक है बाबूजी ने आपको कॉल नहीं किया, पर आपकी खुद की सगी ननदों ने आपको कॉल क्यों नहीं करा कि हमारे दीपक बाबू जो है वो अब इस दुनिया में नहीं रहे, तुम जहाँ भी हो फटाक से वहाँ से निकलो और यहाँ आने की कोशिश करो। क्या दिल इतने मजबूत हो गए थे, इतने पक्के हो गए थे कि कोई दुनिया से चला गया तुम्हारे घर का मेंबर और तुम पे रत्ती भर फर्क नहीं पड़ा, तुम छः दिन बाद वहाँ पर लौट रहे हो। इसीलिए तो तुम्हारे ही ऑडियंस ने जितनी इज्जत करते थे ना वो सारी की सारी इज्जत ख़त्म कर दी धीरे धीरे करके। मैं देखती हूँ आपके कमेंट बॉक्स भी देखती हूँ, जितने आपको पॉजिटिव कमेंट आते हैं ना उससे कहीं ज़्यादा आपको नेगेटिव कमेंट भी आते हैं। वो इसलिए आते हैं क्योंकि वो आपको डे वन से फॉलो कर रहे हैं, वो डे वन से आपको ये देखते आ रहे हैं, आपकी मेहनत को, आपके काम के लिए, डेडिकेशन के लिए। लेकिन अगर वही बंदा जिसको आप कोई कोई भी बंदा सब्सक्राइबर फॉलोअर्स उसको डे वन से फॉलो कर रहा है और धीरे धीरे करके जब उसकी आदतें चेंज होती चली जाती हैं या फिर वो चीज़ें करने लग जाता है जो बिल्कुल सामाजिक तौर से बिल्कुल अलग है या गलत है, तो कोई भी किसी को जो है मन से फिर प्यार नहीं कर पाता है, वो फिर उसको सीख ही देगा। फिर चाहे कमेंट में वो सही बोले, गलत बोले, अच्छा बुरे बोल, बुरा बोले, जो अंधभक्त होंगे ना कुछ, वो अंधभक्ति होंगे जो सिर्फ आपकी ऐसी चीज़ों को भी या उन चीज़ों को भी जो सामाजिक तौर पर ठीक नहीं है उनको भी वो बेयर करेंगे और उसको लिए भी वो तारीफ़ ही करेंगे। तो दोनों तरफ से यही डिसीजन लिया गया है कि भाई आपको भी आपके जो है वकील ने समझा दिया गया है कि लॉयर ने बोला है ऐसे कर लीजिए, और आपने भी मन पक्का कर लिया है। उधर वो भी अपनी मजबूरी के, मजबूरी कहूँगी मैं तो भाई, जब वो केस नहीं लड़ सकते, भाई गरीब है, उनके पास पैसा नहीं है, आपके पास तो है पैसा, इसलिए आप लड़ने को तैयार हो, लेकिन फिर भी आप ये कह रहे हो, लड़ने के बावजूद भी तैयार हो, उसके बावजूद भी आप ये कह रहे हो कि उनका केस मजबूत है। चलो यही मान लो कि उनका केस मजबूत है अपने बच्चों को बचाने के लिए। जब अगर वो इस चीज़ के लिए कह रही है कि हम केस वापस ले लेंगे अपने भाई और अपने भांजे, अपने बहन, अपने बहनों को बचाने के लिए, तो आप लाला जी और बच्चों को बचाने के लिए थोड़ा सा झुक जाइए और दोनों तरफ से लिखित रूप में इस चीज़ के लिए ले कि ना हम उसकी लाइफ में इंटरफेयर करेंगे ना उनकी लाइफ में इंटरफेयर करेंगे। और अनीता जी जो आप वीडियो अपलोड करते हो ना, प्लीज़ एक बार चेक भी कर लिया करो कि इससे पहले पास्ट में आपने कौन सी वीडियोस अपलोड करी हैं, उसमें क्या चीज़ दिखाया है और क्या चीज़ छुपाया है, कौन सी बात को क्या बोलकर मैनिपुलेट कर कर अपलोड किया है। क्योंकि पब्लिक बेवकूफ़ नहीं है, पब्लिक आपके एक एक बोले हुए शब्द पर बहुत ही ध्यान से देखती है और बहुत ही ध्यान से ऑब्जर्व करती है, और उनको ये समझ में आ जाता है कि आपने पहले क्या बोला और बाद में आपने क्या बोला। खुद अपनी बातों में ही फंस जाते हो, तो एक बार पहले अपने पिछले वाले जो व्लॉग्स होते हैं ना उन पर भी ध्यान दे दिया करें। और ये जो बच्चे आपकी जो चीज़ें दिखा रहे हैं ना, पहले थोड़ी सी रिसर्च कर लें और उसके बाद ही अपने कंटेंट को अपलोड करें। हाँ, हमें भी सबूत देखने में बिल्कुल है। अगर ललित और लकी ये वीडियो रिकॉर्डिंग दिखाते हैं जो कि वो अंजलि बोल रही थी कि हमने सब कुछ रिकॉर्ड किया है कि कुएं पे क्या हुआ था, तो वो वीडियो लाइए ना, देखिए भाई, फिर हम भी सच का साथ देंगे और हम भी सबूत के बिहाफ पर यही सारी चीज़ें बोलेंगे और फुल टू सपोर्ट हमारा रहेगा कि हाँ नहीं आपने जो कहा वो करके दिखाया और वाकई में आपके साथ नाइंसाफ़ी हुई है। और इतने इतने लोग थे, यानी कि गोलू के तीनों मामा लोग, गोलू की मम्मी, गोलू, गोलू के मौसा, गोलू की मौसी और गोलू का मौसी के जो बेटा है, वो सबने आपको मारा पीटा, बुरी तरह से लात घूसे मारे, आपके कपड़े फाड़े, आपके बाल नोचे, आपके पेट में घूसा लात मारा और आपको कुएं में धकेलने की कोशिश की, वहाँ पे फेंकने की। हम बिल्कुल यकीन करेंगे। आप एक बार वीडियो दिखाइए तो सही जिसका आप दावा कर रहे थे कि हाँ वो जो दरवाजे पे कैमरा लगा हुआ उसमें रिकॉर्ड हुआ है, लेकिन अगर आप सिर्फ मुँह से ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं तो ये तो कोई भी एक्सेप्ट नहीं होगा। जैसे इस बात को मैं खुद भी एक्सेप्ट नहीं कर रही हूँ। जो बसंती जी ने एफआईआर करवाई है ना, मैं उसको आपके बेटों के बिहाफ पर भी एक्सेप्ट नहीं कर रही हूँ कि वो ऐसा नहीं कर सकते। अगर वो ऐसा नहीं कर सकते और मैं इस बात को नहीं मान रही तो मैं इस बात को भी नहीं मानूंगी जब तक आप सबूत नहीं देंगे। जब तक बसंती जी इस बात का सबूत अपलोड नहीं करती कि वाकई में लाला जी ने और उनके बेटों ने उन पर हाथ उठाया है, तो वो सबूत दें, बसंती इस बात का सबूत दें, या फिर कॉल रिकॉर्डिंग दें, वीडियो रिकॉर्डिंग दे, ऑडियो रिकॉर्डिंग दे, कुछ तो दें। जैसे वो अब तक रिकॉर्डिंग अपलोड करती आ रही हैं, और जैसे ही आप भी कॉल रिकॉर्डिंग दें, ऑडियो रिकॉर्डिंग दें, या फिर जिस बात की फुटेज की बात आपने की थी वो फुटेज अपलोड करें। I hope आपको मेरी बातों को हो सकता है समझने में थोड़ा सा टाइम लगा हो, लेकिन मेरी जो बातें हैं आप यकीन मानिए ना मेरी आपसे कोई दुश्मनी है, ना मेरी कोई उनसे कोई दुश्मनी है। लेकिन अगर कोई भी चीज़ आप सामाजिक तौर पर और एक सोशल मीडिया पर कोई भी चीज़ अपलोड करोगे और उस पर मुद्दे पर बात करने लायक चीज़ें होंगी तो मैं डेफिनेटली उस पर रिएक्शन भी दूंगी और बात भी करूँगी। तो ये थी कुछ बातें जो अनीता जी ने वीडियो अपलोड किया है और जो पुरानी कुछ वीडियोस थी और जो पुरानी वीडियोस में कुछ बोला है और जो नई वीडियोस है वो मैच नहीं खाता, या जो इनके मामा जी ने बोला है तो उसके बिहाफ पर इनको क्या कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, उस पर मेरा रिएक्शन। I hope आपको पसंद आया हो। पसंद आया हो तो लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलती हूँ एक और नई अपडेट के साथ, आगे इनके केस में क्या होने वाला है उसके साथ। टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।